महीने के शुरुवात के पहले ही दिन जहां गर्मी ने लोगों को बेहाल किया वहीं दूसरे दिन अचानक तूफान और आंधी ने सैकडो लोगों की जान ले ली वहीं मौसम विभाग के अनुसार शेत्र में बने चक्रवाती परिसंचार तंत्र से आगामी 48 घंटों के दोरान उतर प्रदेश और राजिस्तान के कुछ हिस्सों में फिर से धूल भरी आंधी आने की पूर्वनमान लगाए गये हैं मौसम विभाग के अधिकारी ने बताया कि उनके विभाग ने पिछले दो दिनों में आधी तूफान की चेतामनी जारी की थी अगले 48 घंटों के दोरान तेज हवाओं के चलने से धूल भरा अंधर आने की पूरी संभावना है इससे उत्तर प्रदेश और राजस्थान के सीमावर्ती शेत्र विशेशकर करोली धौल पूर जिले प्रभावित हो सकते हैं वहीं बिहार उत्राखंड दिल्ली और हरियाना से सटे इलाकों में मौसम खराब रहने की आशंका जताई जा रही है